दोस्तों अभी ठंडिया स्टार्ट हो चुकी है और ठंडियों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम उनको जहलनी पड़ती है जिनकी स्किन ड्राय होती है सर से लेके पैर तक आपकी जो स्किन होती है आपके जो बाल होते है बिल्कुल चिरचिडाहट में सी महसूस होती है स्किन फटने लगती है और कुछ लोगों को तो बहुत ज़दा पेन सी महसूस होती है कुछ लोगों के इंगलियों में नाखूनों में या फिर गाल में एडियों में बलड सा निकलने लगता है तो आज मैं उन लोगों के लिए वैसलीन पैट्रोलियम जैली के कुछ ऐसे हैक्स लेके आए हूँ जो आपकी लाइफ को आसान बना देंगे और सबसे बड़ी बात य चल जाती है अगर आपको ज्यादा मतलब नहीं खर्चा करना है और या फिर अगर आपका बजट उतना नहीं है तो आपके लिए बहुत आसान है सबसे पहला है कि जब आप रात में फेश वास करते हैं बेट पर जाने से पहले आप अपने चेहरे पर अच्छे से मसाच कर ल होना है और पूरा दिन आपका चेहरा बिलकुल सॉफ्ट और मुलायम बना रहेगा और बिलकुल भी डल नहीं लगेगा आपका चेहरा और दूसरा है कि यह है कि आप देखते होंगे कि अकसर आपके जो नाखून या फिर जो उंगलियों की टिप्स होती है उन पे काला पना होती है वो फटेंगी भी नहीं नेक्स्ट यह है कि जो आपके बाल है ठंडियों में बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं स्पेशली यह नीचे की जो स्प्लिट एंड्स है जो बाल है वो दो महें हो जाते हैं तो इन पे आप थोड़ा सा इस तरीके से मसाच कर लें और इस अब नेक्स्ट आक यह जैसे आपके जो बाल है आपने देखा होगे चोटे चोटे जो बाल सब के बेवी हेर सबके रहते हैं कोई ऐसा नहीं कह सकता आपके बेवी हेर और उसके बाद अपने बालों में थोड़ा सा कंगी कर ले तो आपके इस सारे के सारे जो बालों में एक टम सेट हो जाएंगे बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा नेक्स्ट है कि ये है कि दोस्तों सर्दियों में जो हमारी कोहनिया होती है चाये वो घुटने है पैरों की घुटना हो या फिर हाथों की कोहनी हो ये बहुत ही ज़्यादा फटने लगती है बहुत ज़्यादा मोटी सी काली सी एक परत चम जाती है ठीक से तो बहुत तो कि कौनिया है वो बिलकुल लाइट भी हो जाएंगी अगर डाक है तो और जो मोटी सी परत सी जमी होती है वो भी धीरी धीरी छूट जाएगी जब आप इसको नहाएंगे तो नहाने से पहले थोड़ा सा स्क्रब कर लेंगे तो आपकी जो डेड़ स्किन है वो भी की है इसको आप अपने होटों पर एजा लिबाम भी लगा सकते हैं यह बहुत ही अच्छा होता है इसे जो होट होते हैं विलकुल सॉफ्ट एंड मुलायम होते हैं ऐसे ही और भी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वी